नमस्ते साथियों, क्या आप फल खाते हैं? क्या सच में आप फल ही खाते हैं या जिंदगी की मुसीबत? चलिए चर्चा करते हैं कि आप फल ही खाते हैं या जहर। साथियों, फल खाने से सेहत को काफी ज्यादा फायदा पहुंचता है। फल खाने से शरीर को विटामिन्स, आयरन और फाइबर जैसे पोषक तत्व मिलते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, यह हमारे शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाती है। साथ ही साथ मेटाबॉलिज्म को भी मजबूत करते हैं। लेकिन अगर आपको फ्रूट सलाद में नमक या फल के साथ नमक खाने की लत है तो तुरंत बंद कर दीजिए। फलों को नमक या चाट मसाला के साथ खाने से स्वाद तो काफ़ी अच्छा हो जाता है, लेकिन ऐसा करना शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक बन जाता है। इससे आपके शरीर को फायदे की जगह नुकसान ही हो सकता है। इसलिए फलों में नमक या चाट मसाला मिलाकर कतई न खाएं, वरना कई बीमारियों को मुफ्त में दावत दे बैठेंगे आप। आइए बताते हैं कि फलों पर नमक छिड़क कर खाने के क्या नुकसान होते हैं। पहला नुकसान, फलों पर नमक छिड़क कर खाने से उनका पोषक तत्व खत्म हो जाता है। साथ ही अगर आप अक्सर ऐसा करते हैं तो किडनी से जुड़ी बीमारी भी आपको हो सकती है, क्योंकि फलों में पाए जाने वाले पोषक तत्व जैसे कि विटामिन्स, मिनरल्स आदि नमक से नष्ट हो जाते हैं। दूसरा नुकसान, फलों में नमक मिलाने से आप त्वचा की एलर्जी के शिकार हो सकते हैं, जिससे शरीर में सूजन भी आ सकती है। तीसरा नुकसान, अगर आपको हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है तो फलों में नमक मिलाकर खाने की गलती तो कभी भी न करें। ऐसा करने से आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। चौथा नुकसान, दिल के रोग बढ़ जाते हैं। दिल के मरीजों को भी फलों के साथ नमक बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। फल पर नमक डालते ही पानी निकलने लगता है, जिससे फलों का पोषण कम हो जाता है। तो फिर सवाल उठता है कि फल खाए तो खाए कैसे? फल खाते समय इस बात का ध्यान रखें कि आप एक बार में एक ही प्रकार के फल खाएं। जैसे कि आप मीठा फल खा रहे हैं तो साथ में मीठा फल ही खाएं।
खट्टे फल के साथ खट्टा फल ही खाना चाहिए। अगर आप फ्रूट चाट खाना पसंद करते हैं तो एक बार में एक ही प्रकार के फलों की चाट या सलाद खाएं। या तो मीठे फलों का या खट्टे फलों का ही सलाद बनाएं। खट्टे और मीठे फलों का मिक्स सलाद एक साथ कभी भी नहीं खाना चाहिए। फलों को काटने के एक घंटे के अंदर खा लेना चाहिए। लंबे समय तक रखे फलों में भी पोषक तत्व कम होने लगते हैं। तो साथियों, कैसी लगी जानकारी? कृपया हमें बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और रोचक विषय के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।